आज हम अष्टमी और नवमी में बनने वाली सूजी का हलवा बनाएंगे। ये एकदम बहुत स्वादिष्ट है और इसको आप कन्या पूजन के लिए बना सकते हैं। नमस्कार, भूमिज किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आइए देखते हैं इसको बनाने का तरीका। तो यहाँ पर एक भगोने में मैं तीन कप पानी डाल रही हूँ। अब कोई भी एक ही मेजरमेंट कप या फिर बोल जो भी सेट कर रहे हैं, सभी चीज़ एक ही बोल से ले लीजिए। अभी सेम मैंने मेजरमेंट कप लिया है, उसी कप में एक कप से थोड़ा सा कम है चीनी। तीन कप पानी डाला है मैंने और एक कप से थोड़ा सा कम है चीनी। अभी इसको पानी और चीनी को घुलने तक पकाएंगे। इसका चाशनी नहीं बनाना है, बस इसको मिलाने तक पकाना है। अभी इसमें एक चम्मच के करीब, एक छोटी चम्मच है, इसमें इलायची पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा उबाल आ गया है देखिए। तो अभी हम इसको अलग से रख लेंगे या फिर दूसरे स्टोव पे आप रखने रख दीजिए उबलने के लिए। अभी यहाँ पर एक कढ़ाई में मैंने घी डाल दी है। आधा कप जितना घी ले रही हूँ मैं, उसमें से थोड़ा सा बचा लिया है, इसको हम बाद में डालेंगे। अभी इसमें कटा हुआ बादाम और जो कटा हुआ काजू है, इसको हम हल्का भून लेंगे। ये देखिए हल्का हल्का भून लिया है, इसको बाहर निकाल लेंगे। अभी सेम कढ़ाई में, अभी इसको मैंने एक कटोरे में निकाल ली है। अभी सेम कढ़ाई में मेजरमेंट कप जो है सेम है, एक कप सूजी मैंने डाल दी है। इसको थोड़ा सा लाइट ब्राउन होने तक भूनेंगे। लगभग आपको पाँच से दस मिनट लग जाएगा। इस तरीके से मीडियम आंच पर आपको भूनना है। थोड़ा थोड़ा कलर चेंज होने लगा है, देखिए ब्राउन होने लगा है। ऐसे ही जैसे ब्राउन होने लगे उस टाइम आपको जो पहले का जो पानी तैयार किया गया है, चीनी और पानी, इसको मिला लेना है। तो सभी तीन कप पानी हम डाल देंगे इसमें। अभी लग रहा है कि थोड़ा सा पतला है और ये हलवा कैसे पतला हो जाएगा, लेकिन ये पकने के बाद एकदम अच्छी तरह से सूजी सोख लेता है सभी पानी और बहुत अच्छा पक जाता है। तो इस इस तरीके से अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें ढक्कन लगा देंगे और तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। इस समय गैस की फ्लेम को मीडियम रख दें। अभी देखिए तीन चार मिनट के बाद मैं खोल के देख रही हूँ। अभी इसमें हमारा जो भुना हुआ काजू बादाम था उसको डाल देंगे और यहाँ पर थोड़ा सा किशमिश डाल देंगे और इन सभी को अच्छे से मिला लें।
जितना भी मैंने घी डाला था ये सभी ऑब्जर्व कर लिया है सूजी, और जितना भी हमारा जो पानी था और घी था सभी इसको सभी इसमें ऑब्जर्व हो चुका है। तो हमारा सूजी का हलवा जो है परफेक्ट बना है। देखिए कितना अच्छा पक गया है सूजी और एकदम खिला खिला बना है, अच्छे से पक गया है। अगर आप चाहे तो इसमें और थोड़ा जो मैंने बचाया हुआ था ना घी, तो इसमें मैं एक चम्मच के करीब डाल रही हूँ। बहुत ज़्यादा घी नहीं डालेंगे हम, ये दो चम्मच के करीब बच गया है, इसको हम रख लेंगे। बहुत ज़्यादा घी हेल्थ के लिए आ, सही नहीं है, इसलिए मैं कम घी ही डाल रही हूँ। तो एक चम्मच घी डाल के इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो जितना भी घी डाला है इतना सूजी के हलवा के लिए सफिशेंट है। तो इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो आपकी सूजी की हलवा भी बहुत ज़्यादा परफेक्ट बनेगी और एकदम खिला खिला बनेगी। देखिए कितना अच्छा बना है और सभी चीज़ इसमें सेम मेजरमेंट लेके ही बना बनाइए। तो हलवा अभी कन्या पूजन के लिए या फिर प्रसाद के लिए तैयार है। देखिए खिला खिला बना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और आपकी रेसिपी कैसा बनाए मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें।